Hello friends, CKD stock market news channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज मैं आपके सामने आंध्रा बेस्ड KNR कंस्ट्रक्शन की बात करने वाला हूं। अगर आपको पता होगा तो इस बजट में दो सबसे बड़े राज्य जिनको सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिला, एक है बिहार और दूसरा है Andhra Pradesh. सिंपल सी बात है, सबको पता है इसका लॉजिक क्या है, हम उस पर नहीं जाएंगे कि लॉजिक क्या है, पर आपको ये पता होना चाहिए कि Andhra Pradesh में जो भी डेवलपमेंट हो रहे हैं इसका किन शेयर पर फ़ायदा होगा। तो जिन शेयर का फ़ायदा होगा उसमें से एक KNR कंस्ट्रक्शन है, दूसरे की अभी मैं बात करूंगा। KNR कंस्ट्रक्शन की बात करूंगा तो ये आंध्रा बेस्ड कंपनी है। मार्केट कैप की बात करेंगे, बहुत छोटा सा इसका मार्केट कैप है, केवल दस हज़ार चार सौ इक्यावन करोड़ का, पर कंपनी का वैल्यूएशन बहुत डिसेंट है। करंट प्राइस केवल तीन सौ बहत्तर रुपये का है। स्टॉक का पीई वैल्यूएशन बहुत सटीक है, जैसा कि मैंने आपसे कहा, वो सस्ती भी मिल रही है, कंस्ट्रक्शन सेक्टर में कंपनी है। Return on capital employed, return on capital employed और रिटर्न ऑन इक्विटी ताबड़तोड़ है, जो कि है ट्वेंटी परसेंट से ऊपर का। किसी भी कंस्ट्रक्शन बेस्ड कंपनी का अगर return on capital employed, R O C E या आर ओ ई अगर आपको बीस परसेंट से ऊपर का दिख जाए, यानी कि कंपनी का वैल्यूएशन बहुत सटीक है। फेस वैल्यू की बात करेंगे दो रुपये का है, तो आने वाले समय में आपको स्प्लिट का भी मजा देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ कि पीयर कंपेटिटर की, तो देखिए आर वी एन एल हो गया, I R B infra हो गया, इरकॉन इंटरनेशनल हो गया, जी are infra project हो गया, पी एन सी इंफ्राटेक हो गया, एच जी इंफ्रा हो गया या KNR कंस्ट्रक्शन हो गया। ये सारे शेयर इसके पीयर कंपेटिटर बनते हैं। सेल की बात करेंगे तो नौ सौ छियानवे करोड़ से चौदह सौ चौदह करोड़ की इसकी मार्च क्वार्टर के अंदर सेल बम्पर रिकॉर्ड दर्ज करवाई इसने। नेट प्रॉफिट की बात करेंगे एक सौ छत्तीस करोड़ से तीन सौ इकतालीस करोड़ का। ईपीएस चार के ईपीएस से बारह का ईपीएस आया, तो फंडामेंटल्स तो इसके ज़बरदस्त हैं। वही कंपनी की अगर मैं कुछ बोरोविंग्स की भी बात कर लेता हूँ यहाँ से, तो बोरोविंग्स देखिए चार सौ बयानवे करोड़ से ग्यारह सौ बासठ करोड़ का लॉन्ग टर्म बोरोविंग जो कि डबल होते हुए देखने को मिला। शॉर्ट टर्म बोरोविंग की बात करेंगे एक सौ पचपन करोड़ से केवल छियानवे करोड़ की रह गई, तो शॉर्ट टर्म बोरोविंग्स में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। डेटर डेज की बात करेंगे छप्पन दिन के ही रहे, जो कि ठीक है, कंस्ट्रक्शन बेस्ड कंपनी में इतना चलता है। वहीं अगर मैं प्रमोटर की होल्डिंग की बात करूंगा तो प्रमोटर ने स्टेक को जून क्वार्टर के अंदर खाली कर रहे हैं, तो ये दिक्कत भरा हो सकता है इक्यावन परसेंट से अड़तालीस परसेंट का। पर जब प्रमोटर ने खाली किया तो खरीदा किसने, एफ आई आई ने जम जमकर इस, इस शेयर के अंदर खरीदारी करी है। Seven point one three percent से eight point one eight percent का। पब्लिक ने बात करेंगे तो पब्लिक ने भी एक परसेंट के आसपास इस शेयर के अंदर खरीदारी करी है जून क्वार्टर के अंदर। जून क्वार्टर के जैसे ही रिजल्ट आएंगे मैं आपके सामने लेकर के आ जाऊंगा। चलिए नेक्स्ट शेयर पर चलते हैं। वहीं जो नेक्स्ट आंध्रा बेस्ड कंपनी की बात कर रहा हूं उसका नाम है रामकी इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड। जी हाँ, रामकी इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करेंगे तो ये भी एक कंस्ट्रक्शन बेस्ड इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है। मार्केट कैप की बात करेंगे, एक मिड कैप, एक स्मॉल कैप कैटेगरी की कंपनी है जो कि है केवल पाँच हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ का इसका मार्केट कैप, करंट प्राइस सात सौ पैंतालीस, सात सौ सत्तावन करोड़ का। हाई एक हज़ार नौ का लगाया, लो तीन सौ नब्बे का लगाया, तो शानदार रिटर्न इसने जनरेट करके दिया एक साल के अंदर अंदर। स्टॉक के पे की बात करेंगे केवल सत्रह का है, वैल्यूएशन बहुत डिसेंट है और close to twenty percent return on capital employed और रिटर्न ऑन इक्विटी है जो कि बम्पर है। फेस वैल्यू दस रुपये का है, तो आपको आने वाले समय में स्प्लिट भी देखने को मिल सकता है। Rail Vikas Nigam limited, R B I, I R B infra, Ircon, G R infra, P N C infra, H G infra, K N R construction और रामकी इंफ्रा, इसके कुछ पीयर कंपेटिटर बनते हैं। सेल्स की बात करेंगे चार सौ इकतालीस करोड़ से पाँच सौ इक्यासी करोड़ का मार्च क्वार्टर में, तो शेयर भी जो इसकी सेल्स है बम्पर देखने को मिली। नेट प्रॉफिट की बात करेंगे अड़तीस करोड़ से अट्ठावन करोड़ का। ईपीएस की बात करेंगे पाँच के ईपीएस से आठ का ईपीएस आया, ये भी बढ़ते हुए देखने को मिला। वहीं अगर कंपनी के बोरोविंग्स की बात करेंगे तो बोरोविंग्स में शानदार रिकवरी देखने को मिली। थ्री सिक्सटी नाइन करोड़ के लॉन्ग टर्म बोरोविंग से पाँच सौ अस्सी करोड़ का इसका बोरोविंग, जो कि लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखेंगे तो बढ़ी है इसकी बोरोविंग, पर शॉर्ट टर्म बोरोविंग की बात करेंगे बहुत तगड़े से इन्होंने कम किया, करीब करीब हज़ार करोड़ का इन्होंने पे ऑफ किया। बारह सौ बयासी करोड़ से केवल दो सौ चौवन करोड़ का करंट में शॉर्ट टर्म बोरोविंग है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं तो डेटा डेज देखिए केवल इक्यासी दिन से सत्तर दिन के रह गए। अब ये धीरे धीरे और थोड़ा सा कम कर लें तो रिटर्न भी कोई बड़ी बात नहीं कि एक हज़ार के ऊपर इसका शेयर प्राइस नजर आएगा। प्रमोटर की होल्डिंग की बात करेंगे तो यहाँ पर देखिए sixty nine point eight one percent का प्रमोटर की होल्डिंग है। एफ I की बात करेंगे तो आधे रह गए। डी I S की बात करेंगे, डी I S का सिमिलर है। पब्लिक ने बम्पर स्टेक यहाँ पर डाला हुआ है जो कि है twenty nine point four zero percent का। तो ये दो मैंने आपके सामने इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी से रिलेटेड बात करी। इसके साथ ही साथ पीयर कंपेटिटर पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए, क्योंकि R B N L, I R B infra, Ircon, G R, P N C, H G infra, इन लोगों ने भी, भी बम्पर रिटर्न बना के दिया है। और आने वाले समय में एच जी इंफ्रा हो, पी एन सी इंफ्रा हो, के आर कंस्ट्रक्शन हो, जी आर इंफ्रा हो, ये भी अच्छा रिटर्न बना के देंगे, तो इन पर भी आपकी नज़र होनी चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। इनकम टैक्स फाइलिंग का सीजन चल रहा है, आप ये सर्विसेज आप हमारे द्वारा भी ले सकते हो। बस क्या करना है, दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर अधिक जानकारी प्राप्त कर लेना। बहुत बहुत धन्यवाद। हर हर महादेव, अयप्पा शरणम, हरि शरणम। बहुत बहुत धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब।